मेरे नाम अचल जेन है, मेरे पिता जी का नाम स्री मनोज जेन है हमें 2012 में पता चला कि हमारी किड्नियों में समस्या है मेरे फादर डायबेटिक पेसेंट भी है उसके बाद हम लोगों ने जन्वरी 2019 तक एलोपेथ में इलाज लिया है हम लोग ने डायनेसिस तो नहीं कराया लेकिन हमारा क्रेटर नाइन लेवल 12 पे पहुंच गया था तो डॉक्टर साब ने हमें एलोपेथिक के डॉक्टर साब ने हमें यही रिकमेंड किया कि आप लोग डायनेसिस कराईए उसके बाद हम लोगो बाई यूटूब यह पता चला यहां पर यह कायरवेदिक डॉक्टर साब हैं जो यहां पर ट्रीटमेंट करते हैं उनका रिसर्च पूरा वो भी है वोस्पिटल भी है तो हम लोग यहां पर आए फिर हम लोगों डॉक्टर साब से बात की और रिपोर्ट बगएर अन्यकलने के बाद जो रिपोर्ट आई उसके बाद हम लोगों ने यहां पर दस दिन तक अपचार लिया अभी हमारा क्रिट नाइन थोड़ा सा कम हुआ है और यूरिया भी कम हुआ है पहले हमारा यूरिया था 194 अभी हमारा यूरिया कम हो गया है और क्रिट नाइन भी हमारा हमारा यूरिया हो गया है 174 और क्रिट नाइन हो गया है 10.58 तो हम तो सभी को यही कमेंट करेंगे कि एक बार कम सा गम राजिस के पहले या बाद आपको नहां पर आईए और अपना पुछा लीजिए, अगर हो सकता है आपको भी हमारी तरह सायदा हो जाए, यहाँ पर कई पद्दतियों के माद्यम से तरह द्वारा और दवाईयों के द्वारा ट्रीटमेंट किया जाता है, वही हमारे साथ भी हुआ, उससे स्वैलिंग बगेरा कम हुई, और अभी हमारे बे आरोग कि धाम में गुवास्थाएं ठीक है, ठीक हो, मरीश के हिसाब से अच्छी है, अटेंडर को थोड़ी सी होती है दिकत लेकिन वो तो सभी जगा होती है, लाँकि ठीक है, डॉक्टर लोग सब अच्छे हैं, डॉक्टर लोग सब सपोर्ट भी करते हैं, आपको बताते हैं, अबितक तो हम यहां के इलाज से संतुष्ट हैं, और आगे हमें और अच्छी सम्भावना हैं, इलाज को